भारत में एक समय ऐसा भी था जब देश में जालीदार टोपी लगाने की होड़ चल रही थी। देश के हर पार्टी का हर बड़ा नेता जालीदार टोपी लगा कर तुष्टी करण की राग्नीत करने में लगा पड़ा था। ये कहना गलत नहीं होगा कि उस दोर का सच आज दकस्मीर फाइल्स के रूप में पाहर आ रहा है। लोग कहते हैं कि 2014 में भारती जनता पारटी की सरकार बनी या यूँ कहिए कि मोधी नेत्रीदु की सरकार आने के बाद अब पारटीओं के नेता खुद को बड़ा हिंदु साबित करने में लगे हुए हैं क्योंकि बीजेपी, राम मंदिर, धारा 370 और आर्टिकल 35 और काश अब लग रही है, एक और जहां पुरा देश, कॉंग्रेश को समर्थन करने वाली शिवशेना की आलोचना कर रही है, तो दूसरी ओर शिवशेना इस मुद्दे पर सफाई देती नजर आ रही है, इस मुद्दे को लेकर शिवशेना प्रवक्ता संजयर राउत और मुख्यम मायम नेता की तरफ से शिवशेना या फिर कहली जिए महाविकास अगाडी गडबंदन को जौइन करने का प्रस्ताव भी दिया गया देखिए ये बार बार जो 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 राजनेतिक पार्टी आप में आपको सेकूलर कहती है और कहीं पर भी कोई भारतिय जन्ता पार्टी जीत कर आती है तो उसका ठिकड़ा जो हमारे उपर पोड़ा जाता है तो राश्चवदी कांग्रेस के एक मंतरी को मैंने ये प्रस्ताव दिया कि ये बार बार जो हमारे उपर रोना रोया जाता है कि M.I.M. की वज़े से BJP जीत किया है M.I.M. B. टीम है तो मैंने उनको प्रस्ताव दिया कि मैं बहुला चली हम आपके साथ आजाते है तो एक मरतबा के लिए खतम ही हो जाएगा मामला हम आपकी जो महराश्रा में कॉंग्रेस हैं नसीपी है हम उनके साथ आते हैं तो ये इल्जाम हमारे उपड़ से पर्मेनंट हट जाएगा करके तो ये प्रस्ताओ मैंने इस हिसाब से उनको दिया है लेकर मुझे मालूम है कि रभा आने ही सकेंगे क्योंकि उनके साथ शिवसेना है और शिवसेना किसी सूरत के अं अंदर इमायम को लेना नहीं चाहेगी तो अगले बार ये बोलना इनका पूरी तरह से बंद हो जाएगा कि MIM की वज़े से क्यों कि हम तो प्रस्ताव दिये हैं उनको देखते हैं अब उनके तरफ से क्या प्रस्ताव आता है वो accept करते हैं या नहीं करते हैं इस मुद्धे पर शिवशेना का कहना है कि हम कटर हिंदुतवादी हैं और रहेंगे इसमें हमें किसी के सर्टिफिकेट के जरूरत नहीं है इसके जलिल साजिस्ति हो हमको बद्दाम करने के हमारे बारे में भरम पैदा करने के लेकिन हमने कह दिया है कि इस प्रकार का कोई अलाइंस आज होगा नहीं के साथ एम आयम आने के लिए तयार है यह प्रस्ताओं से शूसेने का करेक्टर क्या है यह पूरी तरह से जाहिर होता है और अभी शूसेना यह हरी सेना बंग गई है ऐसा मेरा कहिना है सर जिसर से लगातार महराष्ट में सियासी हंचन मची हुए एक के बाद एक दूनों तरफ से आरूपर तारोग को दावर जा रही है इस वीच जो है संसत इंतियाज का मिलना और कहिनगे यह बताता है कि सिसेना कहिनगे डडी हुई है और इसलिए लगातार लोगों से मिलना सब्सक्राइब करता है जो तीनों दलों की सरकारा उसमें सिसेना एक आम रोल अदा कर सकती है लेकिं सिसेना दौर एक कहा गया कि हम तीन पार्टों कहां चोटी पार्टी का कोई विकल्प नहीं अईसा है यही शूसेना है ना कि एक मंत्री ने दाउत के साथ वेवार किये बॉम्बलाश में जो कन्विक्टेड है उनके साथ नबाब मलीक ने वेवार किये ये पियमेले कोट ने भी माना उच्चनैले ने भी माना इसके बावजूद देश के करवांक एक का दुश्मन द आउत के साथ वेवार करने के लिए नबाब मलीक का समर्थन शूसेना कर रही है उनके घर पे जाकर उनके घरवालों का सांतुवन किया जाता है और वो भी शूसेना के तरब से मुझे लगता है शूसेना अभी पूरों तेरे से बदल गई है ये उद्धो बारा सेब ठाकरे जी कि नइ शूसेना है और शूसेना अभी भगवी सेना रही नहीं है जी भरतिया जन्ता पार्टी कुछ कर रही है तो मैं संझे राओं जी को कहिना है कि हम एबायम के साथ नहीं जाने वाले इसके उपर लोगों का विश्वास बढ़ेगा सच छुपाया गया है बहुत सच है जो उसमें आना चाहिए था दिके कश्मीर की राजिनिती पचास साल से चल रही है कि कश्मीर फाइल जो सिनेमा आया है ठीक है ऐसे बहुत से फिल्म साती है जाती है फिल्मों में कितना सच होता है और कितनी कथाए बनाई जाती है सच होता है कभी जूट होता है लोग देखते हैं लोग भूल जाते हैं तो एक फिल्म है जिनको अच्छी लगए वो देखेंगे जिनको अच्छी नहीं लगते वो भी देख लेंगे और उसका उपर आपने सोच बनाएंगे एक प्रोडोसर ने फिल्म बनाई है उसमें बहुत से आर्टिस ने काम किया है कश्मीर एक विशा ऐसा है हमारी दिल को छूने वाला विशा है हमने बहुत सालों से कश्पिर में क्या हुआ है वह बहुत नजदिक से देखा है तो अगर किसे ने फिल्म बनाई है तो मैं यह बेंदा हूँ ठीक है उससे कोई राजनेतिक फाइदा किसी को नहीं होगा लोग कोशिस करेंगे जरूए लेकिन नहीं हो लेकिन सच छुपाया ग